नमस्कार दोस्तों, MD smart classes YouTube channel में एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज rajasthan PTET 2021 के लिए 2 वर्षीय जो पाठ्यक्रम में बीएड उसकी काउंसलिंग चालू हो गई है। PTET counselling के लिए क्या-क्या प्रक्रिया रहेंगी और किस प्रकार से काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना है, आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी दे रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, पास में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। तो दोस्तों, आज के वीडियो में शुरू करते हैं। PTET 2 ईयर जो काउंसलिंग है बीएड की, उसके लिए जो टाइम टेबल जारी किया है विभाग ने, उसका है ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु रजिस्ट्रेशन करवाकर रजिस्ट्रेशन शुल्क 5000 रुपये ऑनलाइन अथवा बैंक में जमा करवाना। इसकी जो एक्सपेक्टेड डेट है वो है 14 अक्टूबर 2021 से 25 अक्टूबर 2021 के मध्य आप 5000 रुपये ऑनलाइन शुल्क जमा करवाकर रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। इसके बाद आपको चालान जमा करवाने के बाद आपको महाविद्यालय चयन हेतु ऑनलाइन विकल्प भरना होगा, जिसकी तिथि है 21 अक्टूबर से लेकर आप 31 अक्टूबर तक ऑनलाइन महाविद्यालय चयन कर सकते हैं। इसके बाद प्रथम काउंसलिंग पश्चात आवंटित महाविद्यालय की जो सूचना है वो आपको 3 नवंबर 2021 को मिल जाएगी। इसके बाद आपको प्रवेश हेतु शेष शुल्क जो राशि है 22,000 रुपये वो बैंक में जमा करवाने की जो तिथि है वो है 3 नवंबर 2021 के से लेके 10 नवंबर 2021 के मध्य। इसके बाद आपको प्रथम काउंसलिंग पश्चात आवंटित महाविद्यालय में रिपोर्टिंग करना है। रिपोर्टिंग की जो डेट है वो है 3 नवंबर 2021 से 11 नवंबर 2021 के मध्य आपको जो आपको आवंटित महाविद्यालय जो आपको बीएड कॉलेज मिली है वहां पर आपको रिपोर्टिंग करके एडमिशन प्रक्रिया लेनी है। इसके बाद अगर आप इस काउंसलिंग के पश्चात अपवर्ड मूवमेंट हेतु ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो उसकी तिथि है 4 नवंबर 2021 से लेके 12 नवंबर 2021 के मध्य। अपवर्ड मूवमेंट के पश्चात महाविद्यालय आवंटन और गैर आवंटित अभ्यर्थियों को महाविद्यालय आवंटन की जो सूचना है वो 15 नवंबर 2021 को दे दी जाएगी। इसके पश्चात अपवर्ड मूवमेंट पश्चात आवंटित महाविद्यालय में आपको रिपोर्टिंग करना होगा, वो 15 नवंबर से लेके 20 नवंबर 2021 के मध्य करना होगा। इसके जो इंपॉर्टेंट लिंक्स है वो आपको यहाँ पर दे रखा है। PTET 2021 counselling link, यहाँ पर आप डायरेक्ट क्लिक करके और ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं rajasthan PTET counselling 2021 की प्रक्रिया में कौन-कौन से चरण शामिल हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन पंजीकरण करना होगा, इसके बाद आपको कॉलेज चॉइस फिलिंग भरनी होगी, इसके बाद आपका सीट आवंटन होगा और उसके बाद आपको जो शेष राशि जमा करवानी होगी और उसके बाद रिपोर्टिंग करना होगा। अब बात करते हैं rajasthan PTET 2021 counselling के लिए रजिस्ट्रेशन किस प्रकार से करना होगा। तो rajasthan PTET counselling 2021 के लिए अभ्यर्थी को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए वे केवल वही अभ्यर्थी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जिन्होंने rajasthan PTET 2021 के परिणाम के अनुसार प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण की है। पंजीकरण करने के लिए अभ्यर्थियों को नीचे दिए गए चरणों का पालन करना होगा। उसके लिए आपको सबसे पहले अभ्यर्थी को आधिकारिक वेबसाइट, जो ऑफिशियल वेबसाइट है पीटीटी की, पीटीटी राज दो हज़ार इक्कीस डॉट कॉम, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आपको क्लिक करना है और वेबसाइट पर स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन यानी कि जो टू ईयर का जो टू ईयर का जो टेबल है उसमें आपको वहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको अपना पाठ्यक्रम चुनना है, बी ए बी एड या बी एस सी बी एड, जो तो आपको बी ए बी एड वाला पाठ्य, ओ, बी एड वाला पाठ्यक्रम चुनना है, टू ईयर पाठ्यक्रम। इसके बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। चलो मैं आपको लाइव बता देता हूँ। यहाँ पर आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आने के बाद आपके सामने यहाँ पर click here for B Ed 2 year course के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। ये आपके नीचे पूरा शेड्यूल दे रखा है, नीचे 14 ये पूरा शेड्यूल है काउंसलिंग का। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने नई विंडो ओपन होगी। यहाँ पर बाएं साइड में आपको यहाँ पर रजिस्टर करना होगा काउंसलिंग के लिए। काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी। उस नई विंडो में आपको एक नई विंडो ओपन होगी। उस नई विंडो में आपको आपका रोल नंबर फिल करना है। यहाँ पर आपकी जो आईडी है वो फिल करनी है। आईडी नहीं दे रखा है, रोल नंबर दे रखा है, आपका नाम, आपके मदर्स का नाम और डीओबी यहाँ पर आप, आपको डालनी है। अपनी डीओबी डाल के यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन पे चूज करना है। पेमेंट ऑप्शन पे आप यहाँ पर ई मित्र के माध्यम से चालान कटवा सकते हैं या बैंक में जाके का चालान कटवा सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका चालान आ जाएगा। उस चालान का प्रिंट आउट लेकर आप बैंक में जमा कर सकते हैं या इस चालान को ई मित्र के माध्यम से आप ऑनलाइन जमा करवा सकते हैं। इसके बाद आपको चालान जमा करवाने के बाद आपको वापस से इसी पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के पश्चात आपको आपकी जो कॉलेज चॉइस है वो कॉलेज चॉइस फिलिंग करनी है। जो भी आप जिस कॉलेज में आप प्रवेश लेना चाहते हैं उन कॉलेज की आपको सूची भरनी है और उसको लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद आपका जो काउंसलिंग प्रक्रिया है वो पूर्ण हो जाएगी। इसके बाद आपको महाविद्यालय का आवंटन होगा जिसका, जिसकी जानकारी आपको अलग से दे दी जाएगी। तो धन्यवाद विद्यार्थियों, आज के इस वीडियो में इतनी ही जानकारी। इस वीडियो संबंधित आपके पास कोई सवाल है या कोई डाउट्स है तो आप बेझिझक होकर हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, जल्दी आपकी सहायता की जाएगी। विद्यार्थियों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो आपको समय पर मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।